Friends, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक ऐसा टॉपिक जो हमारे डेली लाइफ से जुड़ा हुआ है, क्योंकि अक्सर हम अपने बातों के दौरान इस तरह के sentences बोलते हैं जहां हम कहते हैं कहा जाए तो, जैसे कहा जाए तो यह सामान महंगा नहीं है, या कहा जाए तो वह लड़का गलत नहीं कह रहा था, या कहा जाए तो विराट कोहली अच्छा खेलता है, या फिर कहा जाए तो मैं गलत नहीं था। तो फ्रेंड्स, कई बार हमें अपने sentences में कहा जाए तो बोलना पड़ता है। तो आइए देखिए फ्रेंड्स कि इस तरह के sentences को कैसे बोलना है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें ताकि मेरा लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो आइए फ्रेंड्स, आज के लेसन की शुरुआत करते हैं। कहा जाए तो वह महंगा नहीं था। तो फ्रेंड्स, इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे generally speaking that was not costly, यानी कहा जाए तो। कहा जाए तो के लिए आप इन तीनों में से किसी का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे जनरली स्पीकिंग कहा जाए तो, या फिर Politically speaking यानी कहा जाए तो, Technically speaking कहा जाए तो। तो इन तीनों का मतलब होता है कहा जाए तो। जो आपको आसान लगे आप इनमें से एक बोल सकते हैं, इसीलिए मैंने यहाँ पर कहा जाए तो के लिए जनरली स्पीकिंग का इस्तेमाल किया। आइए फ्रेंड्स, कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको कहना हो कहा जाए तो वह आदमी गलत नहीं था, तो आप कहेंगे generally speaking that man was not wrong, या फिर आप ये कह सकते हैं technically speaking that man was not wrong. Friends, अगर आपको कहना हो कहा जाए तो आज का मौसम साफ नहीं है, तो आप कहेंगे generally speaking it is not clear weather today, यानी कहा जाए तो आज का वेदर साफ नहीं है या क्लियर नहीं है। फ्रेंड्स, अगर आपको कहना हो कहा जाए तो तुमने मुझे धोखा देने की कोशिश किया, तो आप कहेंगे politically speaking you try to cheat me. तो उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स कि आपको यह तीनों टॉपिक शानदार तरीके से समझ में आया। फ्रेंड्स, अगर वाकई आपने इस कंसेप्ट को समझा तो क्या इस टॉपिक पर 3 sentences कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं? सिर्फ 3 sentences कमेंट बॉक्स में लिखें और मैं चेक करके बताऊंगा कि आपने सही सीखा या गलत। फिर मिलेंगे कुछ और अच्छे लेसन के साथ, तब तक के लिए बाय।